समाजवादी पार्टी समाप्तवादी पार्टी बन रही है, सफा हो रही है पूरे प्रदेश से।
यार काहे तुम
दो हज़ार चौबीस के चुनाव के बाद श्री Akhilesh Yadav जी और श्री Rahul Gandhi जी एक Italy जाएंगे, एक London जाएंगे। आप विश्वास रखना, भाजपा सबका साथ सबका विकास करती है। इसलिए मैं पूरे दावे से कहता हूँ, सौ प्रतिशत वोट में से अस्सी प्रतिशत वोट हमारा है, बीस प्रतिशत में बंटवारा है, बंटवारे में भी हमारा है। मैं श्री हरीश द्विवेदी जी की दिल से इसलिए प्रशंसा करता हूं कि इनके जैसा अपने लोकसभा क्षेत्र का विकास करने वाला सांसद बड़े भाग्य से मिलता है।
सर, चार फेजों
और इन्होंने
सर Rahul गांधी कह रहे हैं कि चार सौ,
का इलेक्शन चार फेजों का इलेक्शन हो चुका है, बीजेपी अभी तक कितने सीटें अपने पा रही है?
नीचे नीचे करो जनतंत्र।
भारतीय जनता पार्टी बहुमत प्राप्त कर चुकी है, अब प्रचंड बहुमत की ओर बढ़ रही है।
सर Rahul Gandhi कह रहे हैं कि चार सौ का नारा दे रहे, डेढ़ सौ सीटें नहीं पाएंगे।
दो हज़ार चौदह से जितने नारे उसने उन्होंने दिए वो सब खोखले निकले हैं, फर्जी निकले हैं, गुमराह करने वाले निकले हैं। और दो हज़ार दो हज़ार चौबीस में आप विश्वास रखिए, श्री Rahul Gandhi जी रायबरेली से भी हार रहे हैं, अमेठी से डर के भागे।
सर अखिलेश की जोड़ी को कैसे देख रहे हैं?
सर, विपक्ष ये भी हमला करती है कि इस बार इलेक्शन इस बार अगर बीजेपी सत्ता में आती है तो फिर इलेक्शन नहीं होगा।
ये दुष्प्रचार है, अफवाह है। मेरे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी जब संसद भवन में प्रवेश किए, किसी जैसे भगवान के मंदिर में कोई प्रवेश करता है तो पहले माथा टेकता है, उन्हें उन्होंने संसद भवन को लोकतंत्र का मंदिर मान करके पहले शीश झुकाया, अपना देहरी पर सर रखा, तब अंदर प्रवेश किए। उन्होंने लोकतंत्र का मंदिर माना, संविधान को अपना सबसे बड़ा धर्म ग्रंथ माना। मोदी जी जैसा लोकतंत्र का पुजारी, संविधान का पुजारी, ये बड़े भाग्य से देश को मिला है। यह दुष्प्रचार करके अपनी जमानत भी नहीं बचा पाएंगे। गरीब आदमी जानता है कि गरीब को लूटा किसने है और गरीब की सेवा किसने की है।
सर अरविंद केजरीवाल सर जेल से छूटने के बाद कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री जी को दो महीने बाद हटा दिया जाएगा, योगी आदित्यनाथ जी को।
यार जनतंत्र थोड़ा डाउन कर लो भाई।
दो तारीख को अरविंद केजरीवाल जी जेल जाने की तैयारी करें, उनकी बातों को गंभीरता से मत लीजिए।
ये सवाल उठ रहा एक सवाल हो रहा कि मुख्यमंत्री को हटा दिया जाए, इस पर आपका क्या कहना है?
वो बाहर आए, उल जुलूल बक रहे हैं। उनको मालूम है कि इतना शराब पिए हैं घोटाले की कि वो शराब उनको परेशान करे।
केशव जी के, केशव जी विपक्ष आरोप लगा रहा है कि योगी जी को मुख्यमंत्री हटा दिया जाएगा, इसलिए आप क्या कहना है?
वो भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष है क्या, या विधायक है भाजपा का? वो
सपा और कांग्रेस वाले यही बोल रहे हैं।
वो सपा कांग्रेस वालों को भाजपा की चिंता कब से होने लगी? आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में गुंडे बिल में घुस गए हैं, कानून व्यवस्था चुस्त दुरुस्त है। पूरा प्रदेश आज देश में जिस प्रकार से अपनी पहचान बनाया है, वह योगी आदित्यनाथ जी के नेतृत्व में दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार चौबीस के बीच में आपने देखा है। अन्यथा सपा की सरकार का मतलब जिस गाड़ी में सपा का झंडा उस गाड़ी में बैठा गुंडा, सपा का नारा खाली प्लाट हमारा। ये समाजवादी पार्टी अपराधियों माफियाओं को पैदा करने की फैक्ट्री और कांग्रेस भ्रष्टाचारियों को पैदा करने की फैक्ट्री। पाकिस्तान Rahul Gandhi जी का प्रशंसक है और मोदी जी का विरोधी है, और यह जिहाद के नाम पर, पाकिस्तान के नाम पर ओ बी सी का आरक्षण छीन करके केवल वोट बैंक तैयार करने का जो पाप कर रहे हैं, जो काम कर रहे हैं, यही ओ बी सी इनको सत्ता में बैठाया था, यही दलित, यही आदिवासी इनको देश में स, स, सरकार में आने का मौका दिया था, यही इनको सदा के लिए विदा कर देगा। धन्यवाद।
सर, अडानी अंबानी को लेकर विपक्ष हमेशा हमेशा आपको प्रहार कर रही है।
आप आप चिंता आप चिंता मत करिए, इस देश या देश ईमानदारी से आगे बढ़ रहा है।